तो देखो पांच मेजर टॉपिक्स पे हम यहाँ पर बात करेंगे। जैसे कि फर्स्ट क्या है कि सही आर्महोल गोलाई हम कैसे प्राप्त करें। मान लो कि आपका पुराने blouse पर आर्महोल गोलाई 16 इंच आया, तो आप जब कटिंग करेंगे तो कटिंग्स में ये आर्महोल गोलाई आप एज it is इतना ही कैसे लेके आओगे। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो आर्महोल की जो गोलाई है, जो ये आप गोलाइयां घुमाते हैं, ये आप सही तरीके से कैसे घुमाएंगे, कैसे पहचानोगे कि कितनी दूरी से घुमाना है, कितने इंच की गैपिंग होना चाहिए, है ना। और उसके बाद अगर हम बात करें तो अगर आप आर्महोल गोलाई का जो शेप देते हैं, मान लो कि आपने ये जो दोनों शेप दिया, एक क्या होता है अंदर वाला फ्रंट का होता है, बाहर वाला बैक का होता है, तो दोनों के बीच में जो आप ये गैपिंग डिस्टेंस देते हैं वो कितनी दूरी से और कैसे कहां से देना चाहिए। कुछ लोग क्या करते हैं इसको ऊपर से ही गैप बनाते हैं, कुछ लोग क्या करते हैं खाली नीचे से गैप बनाते हैं, ऊपर से नहीं बनाते। तो ये पर्टिकुलर ये जो शेप यहां से हम घुमाते हैं वो किस टाइप से घुमाना चाहिए, आज की इस video में पूरा क्लियर करने वाला हूं। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें, अगर आपका आर्महोल गोलाई घूम गया, आपने blouse की कटिंग कर ली है, तो आप कैसे पहचानोगे कि वो सही है, है ना। तो इसका एक तरीका होगा जो मैं कटिंग के बाद आप लोग को समझाऊंगा कि किस तरह से ये चीजें वर्क करेंगी। और उसके बाद अगर हम बात करें तो स्लीव कटिंग, जो कि आर्महोल में बहुत ज्यादा महत्व रखता है। तो जैसे आपने पुराने blouse पर नापा या बॉडी पर नापा, 16 इंच आपको आर्महोल गोलाई मिली, आपने क्या सेट कर लिया, blouse का सेट कर लिया। अब उसके बाद स्लीव का भी तो सेट करना रहेगा ना, तो स्लीव का किस तरह से सेट करेंगे इसके बारे में भी आज हम लोग बातें करेंगे। तो सबसे पहले यहां पर जैसे हम आते हैं, सही आर्महोल गोलाई आप कैसे प्राप्त करोगे। मान लो कि आपकी आर्महोल गोलाई आई 16 इंच की, ठीक है। अब इस 16 इंच के गोलाई में जब आप क्या करेंगे, कटिंग करेंगे, तो कटिंग करोगे तो किस प्रकार से, जैसे आप एक blouse का शेप लेते हैं, मैं यहां पर समझाता हूं। ये वाला जो शेप है देखना, आप कटिंग करने के लिए पूरा प्रॉपर मेजर करते हैं तो एक निशान ये होता है। अब अगर ये निशान आप मान लो 5 इंच पर ले रहे हैं, मान लो 6 इंच पर ले रहे हैं, कोई 5.5 पे ले रहा है, तो ये हम कितना इंच लेंगे ताकि ये जो आर्महोल गोलाई हमको जितना चाहिए उतना मिल जाए। तो इसको कैसे करेंगे,
तो देखो ये जो आपका शेप है ना आर्महोल का, जैसे आप घुमाते हैं, पहले आप शोल्डर मार्क करते हैं जितना भी आपको शोल्डर रखना है, उसके बाद आप आर्महोल पे आते हैं। तो मान लो यहाँ पर हम सवा पाँच इंच का लेते हैं शोल्डर, और उसके बाद जब आप आर्महोल मार्क करेंगे तो देखो ये दोनों जो सवा पाँच इंच का निशान होता है उस पर सीधा मिलाना होता है, ठीक। मिलाने के बाद इसी लाइन पर आपको एक मेजरमेंट डालना होता है, लाइक आप उसको 5 इंच का डालिए, सवा पाँच, साढ़े पाँच, चेस्ट साइज के हिसाब से वो डिपेंड करता है। तो आपको सही आर्महोल की गोलाई अगर कटिंग में प्राप्त करनी है तो आपको क्या करना है, पहले एक डॉटेड लाइन से मार्क कर लेना। मान लो हम यहाँ पर 5 इंच का मार्क करते हैं। अब गौर से यहाँ पर समझना, हमको 16 इंच चाहिए आर्महोल की गोलाई, कितना चाहिए, 16 इंच। अब ये जो मार्क हमने किया इसको डॉटेड लाइन से यहां पर आगे बढ़ाते हैं ऐसे। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक बार टेप रख करके घुमा करके चेक कर लेंगे। जैसे आपकी आर्महोल की गोलाई घूमती है वैसे ही आपको टेप को घुमा करके चेक करना है। तो ये इस टाइप से देखो, 16 चाहिए, सफिशिएंट है, आराम से आ रहा है, है ना। अगर ज्यादा आ रहा है तो थोड़ा और कम ले सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं आएगा क्योंकि हमको थोड़ा सा ऊपर ज्वाइंट छोड़ना होता है। और उसके बाद आर्महोल की जो गोलाई है उसको प्रॉपर इस तरह से घुमाना होता है। तो वो हल्का फुल्का अगर पाव इंच एक आध सूत एक्स्ट्रा आ रहा है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। 5 इंच पर ये सफिशिएंट बैठ रहा है। मान लो कि आपका एक बार में नहीं बैठा, आपने 5 इंच नाप करके देखा आपका नहीं बैठा, तो आप अगर कम करना है तो एक बार कम करके फिर से डॉटेड लाइन ले लेना, साढ़े चार पौने पांच करके एक बार फिर से डॉटेड लाइन ले लेना, ये ऐसे। और अगर ज्यादा करना है तो ज्यादा करके डॉटेड लाइन ले लेना। समझ रहे हो जो चीज बता रहा हूं। उसके बाद आप क्या करेंगे, फिर से टेप से नाप करके देखेंगे। ये देखो, है ना, थोड़ा छोड़ करके इस तरह से नाप के देखना है, शोल्डर जॉइंट को आपको छोड़ना ही रहेगा। ये देखो, तो ये अब आ रहा है। अब मान लो कि आपको और बढ़ाना है तो नीचे और डॉटेड लाइन ले सकते हो। अब जो आपका बराबर बैठेगा उसमें आप क्या करोगे, एक सीधा मार्क कर देना स्केल से, है ना, ये आपका ओरिजिनल मार्क होगा।
अब देखो, जैसे आपने आर्महोल गोलाई तो प्राप्त कर लिया, मान लो आपको 16 इंच चाहिए था और आपने 16 इंच ला भी लिया, ठीक है, ये चीज तो आपका क्लियर हो गया। अब जैसे हम बात करते हैं दूसरे नंबर पॉइंट की, वो क्या है कि आप सही तरीके से गोलाई को घुमाएंगे कैसे। आपने ये वाला मार्क ले लिया जितने पे आपको लेना था, आपने इंची टेप से इसको बराबर चेक करके देख लिया, जितना आना था उतना आ गया। लेकिन ये जो गोलाई है ये किस प्रकार से घुमाई जाती है, ये दोनों गोलाइयां, इसको भी चलिए देखते हैं।
तो सबसे पहले तो आपको निशान को डाउन करना है। अब ध्यान देना यहाँ पर ये पीछे पल्ला है, लेकिन इसी में मैं सामने और पीछे पल्ला दोनों की गोलाई हमेशा से बताते आ रहा हूं, ताकि आप सामने पल्ला जब ड्रॉ करें तो खाली उस निशान को कॉपी बस करें। दोनों गोलाई हम इसी पे घुमा देते हैं। तो आपको ये जो लाइन है ना, पॉइंट है, वहां से 1 इंच लेना है। किस पॉइंट की मैं बात करता हूं, ये वाले पॉइंट की, ठीक है, ये जो पॉइंट है यहां से 1 इंच तिरछा लेना है। लेकिन इतना बस लेने से काम हो जाता है। आपको ये भी तो समझना पड़ेगा ना कि ये जो आप गोलाई लेते हैं ये कहां से कितनी दूरी से घूमता है। तो जो आपका चेस्ट लाइन है जो उधर फिटिंग की तरफ जाता है, वहां से आप कम से कम कितना लें, 1.5 से पौने दो इंच दूरी यहां पर लें उस तरफ में जो फिटिंग लाइन है, और जो शोल्डर लाइन जा रही है उधर कितना लेंगे, लगभग उतना ही, दोनों बराबर होना चाहिए। अब आप बोलेंगे कि सर अलग अलग चेस्टों में ये कैसे होगा, ये जिस पर्टिकुलर चेस्ट के लिए मैं बता रहा हूँ उसके लिए तो ठीक है 35 36 37 के लिए, लेकिन बाकी जो हैवी साइज है या उससे छोटी साइज है उसमें ये निशान थोड़े कम ज्यादा होंगे। बड़ी साइज है तो ये निशान जैसे हमने पौने दो पे लिया, दो सवा दो आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अब आपको इसको घुमा लेना है।
तो घुमाने के लिए सिंपली हाथ से तीनों निशानों को मिला सकते हैं, ये ऐसे, नहीं तो फिर आजकल फ्रेंच कर्व तो है ही, तीनों निशानों को बराबर फ्रेंच कर्व से मिला सकते हैं। ये आपकी कौन सी गोलाई हुई? पहली गोलाई, जो कि फ्रंट पल्ले की।
तो देखो अब हम लोग बात करेंगे कि जो आपकी आर्महोल की गोलाई का शेप है, जैसे आपका ये क्या हो गया, ये वाला हो गया पहला नंबर और ये दूसरा नंबर। चाहे आप इसको पहला बोलो चाहे आप इसको दूसरा बोलो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कहने का मतलब क्या है कि जो अंदर से है, जो नजदीक से है वो फ्रंट की होती है और जो बाहर से है वो बैक की होती है। तो फ्रंट और बैक आर्महोल के बीच में जो हम गैपिंग लेते हैं, कितना लेते हैं, पौना इंच। तो ये पौना इंच यहां से होता है, है ना। लेकिन ये जो डिस्टेंस है इसको आपको समझना होगा कि ये कहां से और कैसे घूमता है। और उसके बाद ये जो हम हल्का डाउन करके काटते हैं इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो ये चीजें कैसे होती हैं उसको भी समझते हैं।
दूसरी गोलाई आपको पौन इंच का और डिस्टेंस लेना है, कहां से, उस गोलाई से। ये पौन इंच का डिस्टेंस ले सकते हैं, या फिर उस पॉइंट से जहां से आपने एक इंच नापा था वहां से सीधा पौने दो नाप सकते हैं। तो दोनों का मतलब एक ही है। अब क्या करेंगे, यहां पर देखना ये डिस्टेंस और बढ़ेगा, कितना बढ़ेगा, लगभग लगभग पौना इंच इधर और उधर भी। तो ये जो पौना इंच का शेप है, पौना इंच बड़ी साइज होगी तो एक इंच उससे ज्यादा नहीं करना है, या फिर पौना इंच ही आप सभी साइजों में इसको कॉमन रख सकते हैं। पहली गोलाई से सभी तरफ पौना पौना इंच रख करके इस तरह से मिला देंगे तो ये आपकी गोलाई आ जाएगी। एक टिप और है, ये जो डॉटेड लाइन देख रहे हैं हमने इसको अभी डाउन नहीं किया, हम तो उसको चेक कर रहे थे, है ना, पहले चेक कर रहे थे। तो डाउन यहाँ पर कैसे करना है, ये आपकी दोनों गोलाई घूम के आई है। उसके बाद ये वाला जो निशान है ये आपका इस तरह से डाउन आएगा नीचे, ये देखो।
जैसे मैंने बोला कि आपका आर्महोल गोलाई सही तरीके से घुमा है कि नहीं घुमा, आप कैसे पता करोगे? आपको क्या करना है, पुराना जो ब्लाउज है उसको देखना है एक बार। ये क्या करना है, आपको कंफर्म करना है कि आपने जो गोलाई लिया वो गोलाई परफेक्ट है कि नहीं। तो एक बार आप पुराने ब्लाउज को नाप के देखो, जितना आर्महोल आ रहा है उतना ही आपका क्या आना चाहिए, कटिंग में भी आना चाहिए। अब दोनों आ गया मतलब आपका गोलाई तो परफेक्ट है, उसमें कोई इशू नहीं है, लेकिन गोलाई का जो शेप है वो सही तरीके से घुमा है कि नहीं, ये कैसे चेक करते हैं?
तो देखो एक स्लीव है, एक बैक पल्ला है। चेक कैसे करेंगे, आपका ये जो कट टू कट है, जो मार्जिन है उसको छोड़ना है, ये देखो मोड़ लेना है इसको, और आस्तीन में भी कट लगा होता है, तो ये इस प्रकार से रख करके आप चेक कर लेना, कट टू कट मिल रहा है, मिल रहा है मतलब कोई इशू नहीं। एक चीज़ और क्या चेक कर सकते हैं, आपका ये ब्लाउज का पीछे का पल्ला है और ये आस्तीन है। आप ये आस्तीन को ना इसके ऊपर चढ़ा के देखेंगे, जैसे आपको फिट करना रहता है, ये मार्जिन पहले छोड़ देना, फिर कट रखना, ये सेंटर का कट यहाँ पे ऐसे, और उसके बाद इसको ऐसे प्रॉपर घुमा के चेक करके देख लेना। ये देखिए ऐसे रख के जब घुमाएंगे देखो कट टू कट भी मिल रहा है और मार्जिन भी प्रॉपर मिल रहा है, तो ये एकदम एक्यूरेट जा करके बराबर बैठेगा, कोई इशू नहीं आएगा।
अब आते हैं हम अपने लास्ट पॉइंट पर। देखो ये जो पॉइंट है ना स्लीव्स कटिंग, इसके ऊपर में मैं एक आप लोगों को सेपरेट video दूंगा। इस video में सिर्फ इतना बता रहा हूं कि जो आपका ब्लाउज का आर्महोल है,
blouse का जो आर्महोल है, मान लो जितना भी आ रहा है 16 इंच, तो आपका स्लीव का आर्महोल 16 से कम नहीं आना चाहिए। अगर ये साढ़े सोलह आ गया तो और अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्लीव का आर्महोल 16 से कम नहीं आना चाहिए, ठीक है। ये चीज आप ध्यान रखना स्लीव कटिंग में। बाकी स्लीव कटिंग जैसे यहां पर देखते हैं, ये शेप घुमाना बहुत से लोगों को अच्छी तरीके से नहीं आता, तो ये जो शेप है ना, इसके बारे में मैं बताऊंगा कि इसका गैपिंग डिस्टेंस कितना रहता है, कैसे इस शेप को घुमाया जाता है, इसके ऊपर एक पर्टिकुलर video आएगी। आज सिर्फ इतना बताऊंगा कि blouse का आर्महोल और स्लीव का जो आर्महोल है, उस आर्महोल को आप कैसे सेट करेंगे ताकि छोटा बड़ा ना हो और झोल ना आए। ज्यादा कुछ आज इस video में नहीं बता रहा हूं, सिर्फ इतना बताऊंगा जैसे हमने ये आस्तीन अभी काट रखा है, आप कोई और नई आस्तीन काटते हैं तो उसमें कैसे आपको ध्यान रखना है, इसी को हम पलटा लेते हैं, ठीक है। अब देखो, एक सीधा निशान लेना है आपको सबसे पहले, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। स्लीव कटिंग के ऊपर मैं तो एक डिटेल video दूंगा जिसपे सब कुछ एकदम क्लियर करूंगा। आज मैं स्लीव का शेप, कितना दूरी से क्या कैसे घुमाना है, वो सब नहीं बता रहा हूँ, नहीं तो video बहुत लंबी हो जाएगी। गोलाई और लंबाई दो चीज़ें पहले नाप लेनी, जितना भी गोलाई है आपका वो नाप लो, मार्जिन छोड़ दो, और उसके बाद जितना लंबाई है वो नाप लो, और एक सीधा निशान वहाँ पर भी लगा दो, ठीक है। ये इस तरह से दोनों जगह नाप के सीधा मिला देंगे। अब जैसा आप जानते हैं कि छोटी आस्तीनों में हम ढाई इंच नीचे ला करके मार्क करते हैं, ढाई इंच पौना तीन इंच, ठीक है। ये इस तरह से, उसके बाद स्केल से सीधा इस निशान को लेते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको बताना क्या चाह रहा हूँ, आपको कुछ दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हम क्या बोलते हैं, यहाँ पर जितना आपकी गोलाई है उससे एक इंच ज़्यादा, पौना इंच ज़्यादा या सवा इंच ज़्यादा, जैसे वो कंडीशन के हिसाब से डिपेंड करता है, अलग अलग कंडीशन। तो ऐसा ट्रिक बता रहा हूँ कि कोई कंडीशन ही अप्लाई ना हो। वो ट्रिक क्या है, आपको सीधा टेप से आर्महोल की गोलाई नाप के देख लेनी। मान लो आपको कितना चाहिए, सोलह इंच चाहिए, सोलह या साढ़े सोलह जो भी, तो आपको इस तरह से नापना है। देखो ये ट्रिक क्या है, जैसे मान लो आपको सोलह चाहिए, आप इस प्रकार से टेप को रख करके अगर नापोगे ना तो आपकी आस्तीन की आर्महोल गोलाई हल्का से आधा इंच बढ़ के आएगी और इससे आपको बेनिफिट होगा, ठीक है। क्यों बेनिफिट होगा, क्योंकि अगर आपकी स्लीव की आर्महोल गोलाई थोड़ी सी बड़ी है ना तो blouse में लुक बहुत अच्छा आता है। ये देखो थोड़ा बढ़ के आएगा तो बहुत अच्छा लगेगा। तो ये बस ऐसे ही नापना। या फिर दूसरा तरीका क्या होता है कि जो आपका आस्तीन शेप है उसमें प्रॉपर नापा जाता है, है ना, घुमा करके। तो ये पहले हम एक राउंड करते हैं, उसके बाद राउंड के हिसाब से घुमाने का मैं बताता हूँ। आपको पता है कि आस्तीन का राउंड इस तरह से घूमता है, तो आप टेप को वैसे ही घुमा करके रख के देख सकते हो। ये देखिए जैसे जैसे आपकी सिलाई मतलब घूमती है, निशान घूमता है, तो ये देखो हमने आठ नापा था, साढ़े आठ आया। तो आपको ये क्लियर होना चाहिए, आधा इंच अगर आपको आस्तीन आर्महोल बड़ा रखना है तो जितना आपको आर्महोल गोलाई blouse में है पुराने blouse में, उसका आधा यहाँ पर ले लो। तो ये एक सिंपल सा ट्रिक है आस्तीन के लिए। तो friends आज इस video में मैंने आप सभी लोगों के आर्महोल से रिलेटेड जितने भी डाउट्स है या कह सकते हैं कि आर्महोल से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट था मैंने पूरा क्लियर कर दिया है। I hope आप लोग को ये video पसंद आया होगा और इस video को देखने के बाद आप ये नहीं कह पाएंगे कि हमको आर्महोल गोलाई सही से देना नहीं आता या आर्महोल में कुछ दिक्कतें हैं।
बहुत हद तक आपकी सभी तरह की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बाकी मैं Rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूं किसी नए video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।